पूरी सरार हवेली पेशे खिदमत है एक ऐसी कहानी खूनी लिबादे में लिप्टी हुई जुल्मों सितम की दर्दनाग नकाबले फेहम दिल्फगार खूँचकां तहरीर मेरा तालुग एक प्राइवेट चैनल से है मेरे सपूर्द चैनल के लिए डोनी स्टोरी और मुख्तलिफ पूरिसरार इमारतों के बारे में फीचर रिपोर्ट तियार करना है काम करने का मेरा अंदाज दोस्तों से जरा मुख्तलिफ है मैं अपनी तहकी की रिपोर्ट में ममूली बातों को भी नजर अंदाज नहीं करता। काम के दोरान अक्सर मुझे अजीब औ गरीब वाकिया से भी दोचार होना पड़ा है लेकिन बाज अकात मौत मेरे बहुत करीब से गुजरी है। मुझे अच्छी तरह याद है जब मैंने अपनी कैरियर की पहली तहकी की रिपोर्ट बनाई थी जो एक पुरसिरार अमारत के बारे में थी। इस वक्त मेरे साथ एक अजीब वाकिया पेश आया था। कैमरा मैन मेरे साथ था, मैं बालकुनी में खड़ा, बाहर की तरफ देख रहा था, कि अचानक मुझे महसूस हुआ कि कोई जानवर मेरे पाउं पर अपनी जुबान फेर रहा है। कैमरा मैं नदीम ने पूछा, यहां तो कुछ भी नहीं है, नदीम ने कहा, लेकिन मुझे ऐसा एसा एसास हो रहा है, कि जैसे यहां कुछ है, मैंने गबराहट से कहा, अचानक मेरा जिसम हवा में जोलता हुआ महसूस हुआ, और मैं बालकुनी से उड़ता हुआ, फिजा मे उपर जाता चला गया, नदीम भी यह मनजर देखकर खौफजदा हो गया था, लेकिन इसने अपने खौफ पर काबू रखते हुए, यह मनजर कैमरे में फिल्म बंद कर लिया, फिर मुझे एक छटका लगा, और मैं कलाबाजी खाता हुआ, तेजी से जमीन की तरफ गिरने मौत लमहा मेरे करीब आ रही थी, कि अचानक जमीन पर गिरने से पहले मेरे हाथ में बालकुनी की ग्रिल का पाईप आ गया, मैंने इस ग्रिल को मजबूती से थाम लिया और मेरी जान बच गई, नदीम यह मनजर देखकर बहुत खौफजदा हो गया था, इसने मेरे गिरने का शौर्ट मुकमल कर लिया और फिर फुर्ती से नीचे आ गया, मेरे बालकुनी से फिजा में महलिक होने और जमीन पर गिरने का मनजर जब ऑन एर गया, तो मुझे खूब दाद मिली, अपनी तारीफ लोगों के मूँ से सुनकर मेरा दिल खुशी से बाग बाग हो गया था और दिल में कुछ मजीद कर दिखाने की खुआश हलचल मचाने लगी थी, एक बार किसी गाओं में हम पुरे सरार हवेली की तहकी की रिपोर्ट त्यार करके आ रहे थे, कि हमारी गाड़ी चलते चलते रुक गई, इंजन गरम हो गया था, रेडियेटर में पानी नहीं था, मैंने बहादरी का मुझारा करते हुए खाली गैलन उठाया और पानी के लिए करीब के जंगल में निकल गया, रात का वक्त था, मैं बेखौफी से आगे बढ़ रहा था, एक जगा तालाब नजर आया, जैसे ही मैं तालाब के करीब गया, तो मुझे लगा जैसे वहां कोई जी है, सूखे पत्ञों पर किसी के चलने की ओवाज साफ सुनाई दे रही थी, नदीम तो मुझे डुराने की कोशश कर रही हो, लेकिन मैं डरने वालों में से नहीं हूँ, मैंने कहा, नदीम ने मेरी बाद का कोई Amazon में दिया, में सलसल सूखे पत्ञों पर किसी के चलन वहां खड़ी थी जिसका जिसम काले रीच जैसा और मूँ किसी कुटे कासा था इसकी जैसे ही मुझे पर नजर पड़ी तो मुझे पर हमला करने को दोड़ी हम दोनों के दरमयान फासला ज्यादा था जिसलिए मुझे भागने का मौका मिल गया कुछ दूर तक इस मखलूक ने मेरा पीछा किया लेकिन फिर वो वापिस लौट गई इसके जाने पर मैंने अल्ला का शुकर अदा किया कि जान बच गई वरना इस मखलूक के चुंगल में फंस जाता तो आज ये कहानी सुनाने के लिए जिन्दा ना होता जब मैंने गाड़ी में आकर अपने दोस्तों को इस मखलूक के बारे में बताया तो वो मेरा मजाग उड़ाने लगे इनका ख्याल था कि मैं मजाग कर रहा हूँ लेकिन इने कैसे बताता कि ये हकीकत है बच्छमन में भी मैं खुद को बहुत बहादूर समयता था जब हम कराय के नए मकान में मुंतकिल हुए तो मकान पहले वाले मकान से बहुत बढ़ा था इसमें कई कमरे थे च्छत भी बहुत बढ़ी थी गर्मी के दिनों में च्छत पर सोया जा सकता था इस घर के बारे में मशूर था कि वो घर आसेबी है जो कोई भी करायदार आता है तो एक माह से ज्यादा इसमें नहीं टिकता इस घर में वाकई आसेब था वो किसी को परेशान नहीं करता था अक्सर घरवालों को बालकुनी, बवर्ची खाना और च्छत पर एक काला साया नजर आता था जिसका सर नहीं था मेरे भाई बहन इसका जिकर करते हुए खौफजदा होते तो मुझे अच्छा नहीं लगता था एक दिन में घुसे में आ गया और इनसे बोला, किसी दिन मुझे वो सरकटा नजर आने दो, फिर मैं इसको बताता हूँ, तुम इसको क्या बताओगे, मेरी महन ने कहा, मैं इसको ऐसा सबक सखाऊँगा, कि वो यहां आना ही भूल जाएगा, मैंने खुद को बहादर समझते हुए कहा, दुमान ऐसी बात नहीं करते, वो सरकटा ना सुन ले, मकसूद ने कहा, मैं इसको सुनाने के लिए ही ऐसी बात कर रहा हूँ, साला सब को नजर आता है, हिम्मत है तो मेरे सामने आकर दिखाए, मैं जोश में बोलता चला गया, फिर अनीला और मकसूद के समझाने पर मैं वक्ती तोर पर खामोश हो गया था, लेकिन मैं दिल में तहिया कुछ चुछा था, कि मुझे जैसे ही सरकटा नजर आया, तो मैं आयतर कुर्सी पढ़कर इस पर फूप मार दूँगा, इस तरह हो सकता है, हमारी सरकटे से जान छूट जाए, इसी रात, जब मैं अप के खोल कर देखा, कमरे में कोई नहीं था, जबकि मेरे गले पर मसलसल दबाओ बढ़ रहा था, जिससे सांस लेने में तकलीफ हो रही थी, सरकटे ने मेरी आज की गुफटबू सुन ले थी, इसलिए इनतकामी कारवाई के लिए आ गया था, सोते में इसने मेरा गला दबाओ कम होता जा रहा था, और फिर अचानक खतम हो गया, मैंने फॉरन बेट से उठकर पानी पिया, सांस बहाल होने पर सकून का सांस लेते हुए, चंद कुरानी आयात पढ़कर सीने पर दम किया और सो गया, सुबा जब मैंने घरवालों को रात का वाक्या सुनाया, तो वो सब खौफजदा हो गए, वैसे भी हम जब से यहां आये थे, अजीब और गरीब वाक्यात हो रहे थे, कभी सुबा पिंजरे में तोता मुर्दा हालत में मिलता, कभी करगोश, कभी मारी पालतू, बिल्ली के बच्चों में से कोई एक मुर्दा हालत में मिलता था, इन ब होती थी मेरा गरेलूम नाजिम शफी मुझे एक अर्से से कह रहा था कि मैं इसके गाउं में वाक्या बड़ी सी पुरिस्रार हवेली के बारे में फीचर रिपोर्ट तियार करूँ मैं इसका मजाक उड़ाने को कहता था कि जब तुम्हारी बहुत बड़ी हवेली है तो फिर जमीने भी होंगी हाँ हाँ नहीं वो कहता वो तुम्हारी जब इतनी बड़ी जायदाद है फिर मेरे पास नौकरी क्यों कर रहे हो गाउं में जाकर अपनी जमीनों की देख भाल करो साहिब मेरा दिल बहुत करता है कि जमीनों की देख भाल करो लेकिन मेरे वालिद दूर मुहम्मद ने मरते वक्त सखत अलफाज में कहा था कि जिन्दगी में कभी भूल कर भी गाउं का रुखना करो पता नहीं इनके दिल में गाउं का क्या खौफ बैट गया था मेरी माँ भी मुझे गाउं जाने नहीं देती थी फिर मैं किस तरह तुम्हारी पुरी स्रार हवेली के बारे में फीचर रिपोर्ट त्यार कर सकूँगा मैं कहता हूँ साहिब जब पुरी स्रारावेली के बारे में फीचर रिपोर्ट त्यार करना हो तो मुझे बता देना मैं अपनी माँ को ये नहीं बताऊंगा कि किस गाउं जा रही है बलके कह दूँगा कि साहिब मुझे शूटिंग के लिए कहीं ले जा रही है तुम्हारे वालिद और वालदा नहीं चाहते कि तुम गाउं जाओ मैंने पूछा मैं वो राज जानना चाहता हूँ कि जिसकी विना पर मुझे वहाँ जाने से मना किया जाता है इसने कहा शफी मुझे का इसरार जब बहुत बड़ा तो मैं भी इसके गाउं जाकर फीचर रिपोर्ट्स बनाने को तियार हो गया जब हम गाउं रवाना हुए तो शफी बहुत खुछ था ऐसा लगता था कि इसकी दिली मुराद पूरी होने वाली है मैंने शफी को सकती से बना किया था कि गाउं में वो अपने बारे में किसी को ना बताए और वो इसी पुरसरार हवेली वालों के खानदान का एक फर्द है इसने मुझ से वादा किया था कि वो किसी को अपने बारे में नहीं बताएगा जब हम गाओं पहुंचे तो दुपहर हो चुकी थी गाओं वालों ने हमें देखकर ऐसा गेरा डाल लिया था कि जैसे हम किसी और सियारे की मखलूक हूं दरासल हमारा चैनल बहुत देखा और पसंद किया जाता था मेरा प्रोग्राम लोगों में बहुत मकबूल था इसलिए मुझे और कैमरा मैन को देखकर वो समझ गए थे कि हम यहां किसी खास मकसद के तहट आए हैं गाओं के कई लोग हमें पुरे सरार हवेली ले गए हमने दिन की रोशनी में हवेली के बाहर और अंदर से मुखलिफ मनाजर फिलम बंद किये हवेली वाकई बहुत पुरे सरार थी अब तक मैंने जितनी भी हवेली आ देखी दी इन में ये सबसे खुबसूरत हवेली थी शफी मुहम्मद हवेली देखकर ऐसे दिवाना हुआ जा रहा था कि जैसे इसे कोई खिजाना मिल गया हो वो हवेली की एक एक चीज़ को बड़े गोर से देख रहा और खुश हो रहा था मैंने इसके कान के पास जार कर हलके से कहा शफी मुहम्मद अपने वादे का पास रखना जजजजी साहब वो मेरी तरफ देखते हुए बोला तुम इस पुरिसरार हवेली के बारे में कितनी ही तफसीली रिपोर्ट त्यार कर लो लेकिन वो अधूरी ही रहेगी एक बज़र्ग ने मेरे करीब आते हुए कहा वो कैसे मैंने पूछा मैं तुम्हारा प्रोग्राम हर अफ़ते बहुत शौक से देखता हूँ इसलिए मेरे जहन में ये बात है कि इस हवेली में रहने वाला कोई भी शक्स अब इस दुनिया में नहीं रहा लेकिन एक शक्स ऐसा है जो तुमें रास की बात बता दे अगर तुम उस से वो रास उगलवा सको जिसके सबब ये हवेली असेबी हवेली में तब्दील हो गई है इसने कहा इसकी बात पर मुझे हैरत का जटका लगा क्योंके वाकई वो दुरूस कह रहा था हमारे पास कोई भी शक्स ऐसा नहीं था शफी मुहमद खुद वो रास जानने के लिए हमारे साथ यहां तक चला आया था वो कौन है मैंने बजर्ग से पूछा वो दीनू बाबा है जो यहां से दूर एक जोंपड़ी में रहता है इस हवेली का सबसे पुराना और वफादार नौकर लेकिन इन दिनों कस्मा पुरसी की जिंदगी गुजार रहा है दिन बीङ मांगने के लिए दूर तक चला जाता है इसका एक अच्छा दिन गुजर जाए बजर्ग ने कहा बजर्ग की बात ने मेरे तजस्स की हिसको जगा दिया था और मैं ये जानने के लिए बेचैन हो गया था कि इस राज से परदा उठाओं जिसके सबब ये हवेली वेरान और असेबी हुई है ये राज वाकई दिनु बाबा से बहतर कौन जान सकता था क्या ऐसा नहीं हो सकता कि इन से अभी मुलाकात हो जाए मैंने कहा अभी वो भीक मांगने पता नहीं कहां गया होगा वैसे भी आप रात के वक्त हवेली की फिल्म बंदी करेंगे इसलिए इसका इंतजार कर ले बजर्ग ने कहा बाबा मुझे वाकई आप पर यकीन हो गया है कि आप हमारा प्रोग्राम चौक से देखते हैं जो काम मुझे करना है वो आपके इल्म में है मैंने हस्ते हुए का मेरे हस्तने पर वो बजर्ग भी हस्ती है शाम होने तक हम इस अवेली में अपना सामान रखकर आराम करते रहे जब शाम हुई हम दीनू बाबा की जौंपड़ी जाने को त्यार हुए शफी ने हमारे साथ जाने से इनकार कर दिया और हमारे आने तक इसने गारी में बेटे रहने का फैसला किया था इसके हमारे साथ ना जाने से कोई خاص फरक نہیں पड़ा था इसलिए हमें से वही छोड़कर दीनू बाबा के पास चल दिये वो इंतहाई खसता हाल जोंपड़ी थी जिसमें एक बुड़ा आदमी बुरी तरह खांस रहा था वो हमें देखकर पहले परिशान हो गया फिर जब हमने अपनी आमद का मकसद बताया तो वो खौफ जदा सा हो गया बाबा क्यों गड़े मुर्दे उखाडते हो छोड़ो जो हो गया सो हो गया दीनू ने कहा नदीम मेरे कहने से पहले ही कैमरा आउन कर चुका था बाबा हम चाहते हैं कि लोगों को टीवी चैनल के जरीए पता चले कि हमेली पूरी सरार क्यों है इसके रहने वालों के साथ क्या बिती मैंने कहा एक तो ये मुझे समझ नहीं आता कि टीवी चैनल वालों को क्या हो गया है जो काम करना है वो नहीं करते बलके छोटी छोटी बातों के लिए महलों और गलियों में घूपते भिरते हैं छोड़ो तुम कोई ढंका काम करो ताके तुमारा अफसर तुमको शाबाश दे ये क्या पुरानी बात पूछने आ गए जो बात गुजर गई वो गुजर गई दीनों ने अफसुर्दा होते हुए कहा पाबा हम बड़ी उमीद से आपके पास आये हैं एक आप ही है जो हमें इस रास के बारे में हाँ हाँ बाबा अब जहन पर जोर डाल कर बताएं अगर आपने हमारी होसला अफ़जाई ना की तो हमारा दिल तूर जाएगा मैंने बात बंती देखकर कहा ये इन दिनों की बात है जब मैं खूबरू जवान था दिनों बाबा खलाओं में गूरते हुए मेरी तरफ देखकर गोया हुए वडेरा जान मुहमद के चार लड़के शेर मुहमद, पीर मुहमद, नियाज मुहमद और नूर मुहमद थे एक लड़की फिरोजा भी थी इसने अपने चारों लड़कों की शादी कर दी थी फिरोजा यूनिवस्टी में पढ़ती थी मडेरा जान मुहमद की खौईश थी कि फिरोजा अपनी तालीम मुकमिल कर ले ताके वो इसकी भी शादी अच्छे खांदान में कर दे इसे ये पसंद नहीं था किसकी बेटी यूनिवस्टी के हॉस्टल में रहे लेकिन फिरोजा की जिद और ये जान करके हॉस्टल में सिर्फ लड़कियां ही होती है इसे रहने की अजाज़त दे दी थी कासिम भी फिरोजा के साथ पढ़ता था खूबसूरत नوجوان था इसमें एक खास बात ये थी कि वो लड़कियों की तरफ आँख उठाकर नहीं देखता था बस हर वक्त पढ़ाई में मगन रहने वाला नوجوان था फिरोजा की बाच्चीत भी कासिम से इसी बिना पर हुई थी कि वो लेक्चर बड़ी तवज्जों से सुनता था कि कहीं वड़ेरे को फता ना चल जाए वरना वो अपने आदमियों से इसे हलाक भी करा सकता था कासिम का तालो वरीब घराने से था इन दोनों खांदानों का जोड मुम्किन नहीं था कासिम अक्सर फिरोजा को समझाता कि हम दोनों अच्छे दोस्त ही रह सकती है इसलिए आगे बढ़ने में हम दोनों की जान को खत्रा है फिरोजा जिदी किसम की लड़की थी बच्पन से वो अपनी हर बात मनवाती आई थी और इसके जिन में यही बात थी वो अपने बाप से जिद करके कासिम से शादी रिचा लेगी मैं वडेरा जान मुहम्मद के हुकम पर यूनिवस्टी जाकर फिरोजा से मुलाकात करके खर्चे के लिए रकम और जो चीज़ें वो मनवाती दे कर चला आता था अक्सर मेरी मुलाकात फिरोजा से होती तो वो कासिम भी इसके साथ होता था फिरोजा जैसे ही किसी सहीली के बास चाती कासिम इसकी गहर मजूबकी का फाइदा उठाकर मुझे कहता कि फिरोजा आग और पाड़ी का खेल खेल रही है तुम इसको समझाओ कि मुझे हासिल करने का ख्याल दिल से निकाल दे वडेरा जान मुहमद इस रिश्टे पर त्यार नहीं होगा मुम्किन है कि मेरी जान का दुश्मन हो जाए मैं इसको समझाता कि तुम फिकर ना करो ऐसी नोबत नहीं आएगी मेरे जहन में ये बात है कि फिरोजा वडेरा जान मुहमद की कमजोरी है अगर इसने कासिम से शादी करने की जिद की तो हर्गे जिनकार नहीं करेगा और इस रिश्टे पर त्यार हो जाएगा कासिम एक खुबसूरत नाजवान था तालीम हासिल करके एक दिन इसे डॉक्टर बन जाना था इसका मस्तक्बिल रोशन था दिन गुजरते रहे और फिरोजा की महबत में शिद्ध बढ़ती रही कासिम भी खुश था इसके वालदین ने जो खुब देखा था इसकी तकमेल जल्द होने वाली थी फिर एक दिन फिरोजा और कासिम दोनों डॉक्टर बन गए डॉक्टर बनने पर वो दोनों एक दूसरे से दूर हो गए कासिम शहर में और फिरोजा गाउं में थी कासिन के बगएर फिरोजा का गाउं में दिल नहीं लगता था इसने वडेरा जान मुहम्मद से शेहर में क्लेनिक खोलने की इजाज़त मांगी तो इसने साफ इंकार करते हुए इसे बताया कि इसने वडेरे रहीम बख्ष के बेटे मौला बख्ष से इसकी शादी करने की बात पकी कर दी है जल्द ही वो बाकाइदा मंगनी की रसम अदा करने आने वाले हैं फिरोजा को मौला बख्ष बिल्कुल भी पसंद नहीं था इसलिए इसका इस्तिजाज करना फितरी रद्यामल था फिरोजा ने इस सिच्टे पर इतरास करते हुए कासिन से शादी की खुआहिश जाहिर कर दी वडेरा जान मौला अपनी बेटी से अपनी पसंद की शादी पर भड़क उठा और इसके बाहर निकलने पर पबंदी लगा दी और इसने वडेरा रहीम को मंगनी की रसम जल्द अदा करने को घा वडेरा रहीम बख्ष भी यही चाहता था कि जल्द से जल्द मंगनी की रसम अदा हो जाए दोनों तरफ मंगनी की रसम की त्यारियां जोरो शोर से होने लगी थी ये कहते हुए दीनू बाबा कुछ देर को खामोश हो गया मैं और मेरे साथी गोर से दीनू बाबा को देख रहे थे वो मुस्कुराया और फिर पानी का एक गलास भी कर हम से मुखातिब हुआ हम दिल्चस्पी से बाबा की तरफ देख रहे थे इस रोज मैं किसी काम से हवेली के एक कमरे में गया था मुझे ऐसा महसूस हुआ फिरोजा किसी से बात कर रही है कमरे की खिर्की खुली होने की बिना पर बराबर के कमरे से फिरोजा की आवाज सुनाई दे रही थी वो कह रही थी कासिम तुम्हें हर हालत में आना है वरना मैं जहर खाकर खुदकुशी कर लूँगी और इसकी सारी जिम्मेदारी तुम पर होगी मैं कुछ नहीं जानती तुम्हें कार लेकर आना है मैं अपने सामान का वैक त्यार रखूंगे एक बार हमारी शादी हो जाए फिर बाबा खुद ही मान जाएंगे इस रिश्टे पर ये कहते हुए इसने फोन बंद कर दिया फोन बंद करके वो जैसे ही इस कमरे से बाहर जाने लगी खिर्की से इसकी नजर मुझ पर पड़ी वो बुरी तरह चूंकी और फिर खिर्की में मूँ करके बोली दीनो तुमने कुछ नहीं सुना है ये दमाग में रख लो मुझे खामोश देखकर वो फिर बोली अगर सुन भी लिया है तो यही समझो कि तुमने कुछ नहीं सुना मेरा ख्याल है तुमने मेरी बात समझ ली है कोई भी पूछे तो तुमने ये कहना है कि तुमने कुछ नहीं सुना फिरोजा बोली बीबी अब कासिम को गाउं नहीं मुलाएं बडेरा साइं को इसके आने का पता चल गया तो वो कुछ हो जाएगा जिसका हम तसवर भी नहीं कर सकते मैंने फिरोजा को समझाना चाहा फिरोजा इस वक्त कुछ समझने को त्यार नहीं थी इसकी जिद यही थी कि मैं अपनी जुबान को बंद रखू मैंने हमी भर ली जिस पर वो मुतमेन हो गई फिर वो ही हुआ जिसका मुझे डर था तीन दिन बाद रात की तारीकी में फिरोजा अपना सफरी बैग लिये हविली से निकली मडेरा जान मुहमद की तफाक से आंक खुल गई इसने बिस्तर से उटकर ऐसे ही खिर्की से बाहर जांका फिरोजा हविली का बाहर का गेट खोल कर जा रही थी मडेरा जान मुहमद को हैरत का जटका लगा लेकिन इसके जहन में और ही बात थी इसलिए कोई शोर शराबा ना किया वो खमोशी से कमरे से निकला हविली के पहरेदारों को जगा कर अपने साथ लिया और खमोशी से फिरोजा का पीछा करने लगा वो पीछा इस खमोशी से कर रहे थे कि फिरोजा को जरा भी शक ना हुआ वो खमोशी से आगे बढ़ते ही जा रही थी कासिम इसको कुछ फासले पर नज़र आया वो लपक कर इसके पास जा पहुँची क्या कार नहीं लाए अब हम कैसे शेयर जाएंगे फिरोजा ने कहा कार मैं लेकर आया हूं लेकिन इहत्यात के तोर पर कार कुछ फासले पर खड़ी है किसी को शक नहो कासिब ने कहा किसे शक होगा पूरी बस्ती के लोग सो रही है किसी को कानो कान पता भी नहीं चलेगा और हम गाउं से फरार हो जाएंगे फिरोजा ने कहा फिरोजा एक बार फिर सोच लो कल कही तुमें पच्चताना ना पड़े हमारे इस अकदाम से तुम अपने खानदान से हमेशा के लिए कड़ जाओगी कासिब ने कहा मैंने खूब सोच लिया है तुम जल्दी चलो कही हवैली में मेरी गुम्शिदगी की किसी को खबर ना हो जाए और पकड़ लिये जाए फिरोजा ने कदम आगे बढ़ाते हुए खा जवाब में कासिब ने भी कदम आगे बढ़ाए लेकिन इसके कदम रुक गए वो चारों तरफ से घेर लिये गए थे इन पर बंदूके तनी हुई थी खौफ से दोनों के चेहरे फक हो गए इनके वहमों गुमान में भी नहीं था कि इस तरह पकड़े जाएंगे फिरोजा को वडेरा जान मुहमद पकड़ कर हवेली के अंदर ले गया जबकि कासिम को हवेली के स्टून से बांध दिया गया सुबा होने पर वडेरा जान मुहमद को कासिम ने साफ साफ बता दिया था कि इसका इरादा फिरोजा को ले जाने का नहीं था और वो फिरोजा को अपनी जान देने की धंकी पर मजबूर होकर गाउं से लिने आया था वडेरा को बहुत गुसा था इसे अपनी बेटी फिरोजा से इस तरह की हरकत की बिलकुल तवकों ना थी कासिम बेकसूर था लेकिन वो हुएली की दूसी लड़कियों को ऐसा सबक सिखाना चाता था कि वो भी मस्तक्बिल में ऐसा कोई कदम न उठा सके इस वाके से नसीहत पकड़े एक दिन वडेरे जान मुहम्मन ने हुएली के मेदान में कासिम के हाथ पाव रसीयों से बांध कर डाल दिया हुएली के मर्द और और ओरतों को भी मेदान से कुछ फासले पर कुरसियां डाल कर बिठाया गया सब हैरत जदा थे के देखें वडेरा क्या करता है वडेरे ने जैसे ही अपने हाथ के शारे से मुलाजम को हुकम दिया तो उसने दो दिन के फूके कुटे कासिम पर छोड़ दिये वो कासिम पर ऐसे लपके जैसे शिकार पर लपकती है कुटों ने कासिम के जिसम में अपने खून खौर दांत पेवस्त कर दिये कासिम कुतों के हमले से बुकला गया वो चीखो पुकार कर रहा था लेकिन इसकी चीखो पुकार सुनने को कोई भी त्यार ना था चीखते चिलाते वो बेदम सा होने लगा इसके जिसम से गोश नोश नोश कर कुते खा रहे थे हवेली के सब ही लोग एक इनसान को कुतों की खुराक बनता देख रहे थे लेकिन किसी की हिमत नहीं हो रही थी कि वो कुतों से कासिम की जान बखशी करा सके वो सब सकते की हालत में थे किसी को भी वडेरे से इस किसम की उमीर नहीं थी वडेरा तुने जान बुझकर मुझे बेकसूर कुटों की खुराक बना दिया है लेकिन मरने के बाद भी मेरी रूफ तुझसे इंतकाम लेगी इस हवेली के एक एक फर्द से इंतकाम लेगी क्योंके सबने मुझको कुटों की खुराक बनते देखा है लेकिन किसी ने भी मुझे इंसे छुडाया रही कासिम ने चिलाते हुए कहा मडेरा ने जोरदार कहका लगाया और इसे मुखातिब करते हुए बोला तू इंतकाम लेगा तू अपनी जान तो बचाना सका हमसे क्या खाक इंतकाम लेगा मैं नहीं बलके मेरी रोह तूज से इंतकाम लेगी कासिम ने कहा सब बखवास बाते हैं मरने वाले इस बेवजान पत्थर की माने दूते हैं जो अपनी मरजी से हरकत नहीं کر सकते मडेरा जान मुख्मन ने कहा ये वक्त बताएगा ये कहते हुए कासिम ने अपनी जान दे दी मडेरा अपनी कुर्सी से उठकर हवेली के अंदर चला गया इसके चेहरे पर फातिहाना मुस्कराहट थी इस वाके से इसने हवेली की खवातीन को सबक सिखा दिया था कि आएंदा किसी ने फेरोजा जैसी हरकत की तो इसका इंजाम भी बहुत भिहानक होगा कासिम के मनने के बाद अभी एक हफता भी नहीं गुजरा था कि हवेली में रात के वक्त पुरे सरार किसम की आवाजें आने लगी रात के सननाटे में वो आवाजें कमजोर दिल के मालिक को डरा देने के लिए काफी थी एक रात वडेरे जान मुहम्मद का बड़ा बेटा अच्छा बला सोया था के सुबा होने पर बिस्तर पर मुर्दा हालत में पाया गया अभी इसका इंतकाल हुए तीन दिन ही हुए थे چوتھے روز دوسرا بیٹا پیر محمد بھی بستر پر مردہ حالت میں پایا گیا اور دو ہموات نے گھر بھر کے افراد کو ہلا کر رکھ دیا एक ہفتہ سکون سے گزرا تھا کہ وڈینے کا تیسرا بیٹا نیاز محمد بھی اپنے بستر پر مردہ حالت میں پایا گیا وڈینہ جان محمد اس واقعے پر ہل کر رہ گیا چوتھے بیٹے نور محمد پر خوف تاری ہوا کہ وہ اپنی بیوی اور بیٹے سمیت हवेली से किसी को बताए बगैर वाइब हो गया वडेरा जान मुअम्मद की कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करें सोचते सोचते इसके जहन में यही बात आई कि किसी आमिल से इसका सहारा लेना चाहिए जिन्दगी बर वो जादू टूने से दूर रहा था लेकिन अब जादू टूने का सहारा लेना इसकी मजबूरी बन गया था सुबा के वक्त वडेरा ने मुझे बुला कर कहा दीनू तुमने आमिल नवीद शाह का आस्ताना देखा है हाँ हाँ वो गाउं से कुछ फासले पर है मैंने कहा फिर तुम जल्दी से मेरे साथ चलो हमें अभी इसी वक्त आमिल नवीद शाह के पास चलना है वडेरा खोडे की तरफ पढ़ते हुए बोला साही अदी फिरोजा को पता नहीं क्या हो गया है दर्स से बुरी तरह चला रही है अल्ला बचाई ने आकर बताया वडेरा उल्टे कद्मों हमेली में दोड़ा बाकई फिरोजा बे आब मचली की तरह जमीन पर उचल रही थी तकलीफ इस से बरदाश नहीं हो रही थी फिरोजा को फौरी तोर पर शेहर के हसबताल ने जाने के लिए तियारिया की जा रही थी कि इसने दम दोड़ दिया फिरोजा से वडेरे को बहुत महबत थी फिरोजा की इस तरह मौत पर वडेरे की हालत पागलों किसी हो गई थी सौइम वाले दिन जब हवेली के मेदान में गाओं के लोग बैठे थे अचानक हवेली के एक कमरे की गैलरी से वडेरे जान महमत की बीवी धड़ाम से नीचे गिरी और इस वक्त इसने दम दोड़ दिया वो भी बेटी का सद्मा नहीं भूल पाया था बीवी भी साथ छोड़ गई थी वडेरे ने कई बार आमिल नवीच चाह से मदद लेना चाही लेकिन कोई न कोई ऐसा मसला आ जाता कि वो इसके पास नहीं जा पाता अलगर्ज वडेरे की तीनों बेटों की बीवियां और इनके बच्चे एक एक करके वडेरे जान मुहम्मद के सामने दम दोड़ गए वो इने बिलकुल भी ना मचा सका लगातार सद्मे मिलने पर वडेरा जान मुहम्मद अपने हवास को बैठा और गाउं में पागलों जैसी हरकते करता फिरता था दिन बर फटे बुनाने कपड़े पहने मट्टी और धूल से खेलता रहता बच्चों को अच्छी तफरी मिल गई थी इसे देखकर वो पागल पागल के नारे लगाते जवाब में वडेरा जान मुहम्मद जोर जोर से हंसता हुआ इने पत्थर मारने को दोड़ता इसे अपने पीछे आता देखकर बच्चे रफू चकर हो जाते एक दिन वडेरा जान मुहम्मद की लाश हवेली के में गेट के पासे मिली थी ऐसा लगता था जैसे किसी खूनखार जान में इस पर हमला करके हलाक किया है बडेरे जान मुहम्मद की हलाकत के बाद से वो हवेली वेरान है कोई रात तो दूर दिन में भी इसमें जाने से कतराते हैं दीनु बाबा ये कहते हुए खामोश हो गया हवेली के बारे में इतने संसनी खेज इनकिशाफाद सुनकर मुझे तश्वीश पैदा हो गई थी कि कहीं वाकई शफी मुहम्मद का तालुक भी वडेरा जान मुहम्मद के खामदान से ना हो ऐसा होने की सूरत में हमें इसे बचाना था मैं अपने साथियों के साथ हवेली पहुँचा मारी कार हवेली के बाहर मुझूद थी शफी कार में नहीं था कार में इसका ना होने का मतलब यही था के वो जरूर हवेली के अंदर ही होगा मुझे बढ़ासी की हालत में हवेली में दाखिल होता देख कर नदीम चूंका क्या हुआ तुम सब मेरे पीच्छे आओ मैंने कहा मुझे घबराया हुआ देखकर वो भी मेरे पीच्छे लबके शफी मुहम्मद की वहाँ गयर मौजूदगी जाहर कर रही थी कि वो हवैली के किस कमरे में गया है मैंने इसे आवाज दी लेकिन जवाब में मेरी आवाज ही पलट कर आ गई शफी मुहम्मद के जवाब में आवाज सुनाई ना देने से मुझे सक्त तश्वीश हो रही थी गबराहट से मेरे चेहरे पर पसीने आ गए थे मैं भागता हुआ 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 हुआली के अंदर मुझे पलंग पर लेटा हुआ था हम इसके लिए परिशान हो रहे हैं और वो देखो कितने मज़े से पलंग पर सो रहा है शफी मुहम्मद ये क्या हरकत है मैं जोर से चीखा मेरे चीखने पर भी इसे कुछ असर नहीं हुआ था मैं घुसे में भरकर जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ मेरी नजर फर्श पर पड़ी फर्श पर खून ही खून पड़ा था वो मनज़र देखकर मैंने जब गोर से शफी मुहम्मद की तरफ देखा तो लर्ज गया शफी मुहम्मद के दिल के मुकाम पर एक तेज धार खंजर गुसा हुआ था जिसमें से खून बहरा था वो शफी मुहम्मद के जिसम से निकल कर फर्श पर बहरा था कासिम की रूह ने आज भी शफी मुहम्मद को मौत की नीन सुला कर थाबित कर दिया था कि इसने वडेरा जान मुहम्मद को बदला लिने का चैलenच दिया था इसे पूरा कर दिया था मैं हमेशा शफी मुहम्मद की बात को छोट ही समझता था लेकिन आज थाबित हो गया था कि शफी मुहम्मद का तालोग मौढेरा जान मुहम्मद के खानदान से था अफसोस के पुलिस रार हवेली का रास मुझे इस तरह से मलूम हुआ जब कासिम की रूप शफी मुहम्मद को अपने इतकाम का निशाना बना चुकी थी